नमस्कार दोस्तों, दिन भर की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके सभी बड़ी अपडेट्स आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे। दोस्तों जहां पर जानेंगे एक बार फिर से राहुल_गाँधी और सोनिया गांधी हैरान हुए हैं। तीन राज्यों में नतीजों के बाद ताबड़तोड़ बड़े खुलासे लगातार हो रहे हैं। बीजेपी के नेता ने दो दिन पहले ही बता दिए थे चुनावी नतीजे, सोशल मीडिया पर पोस्ट हो चुकी है वायरल। ईवीएम की छुट्टी होना तय, बोले दिग्विजय सिंह। और इसके साथ ही जानेंगे कि वसुंधरा राजे के समर्थक यहां पर पूरी तरह से बेकाबू हो गए हैं, मोदी शाह के मनाने में पसीने तक छूट रहे हैं। पूरी खबर बताएंगे। और इसके साथ ही ईवीएम में गड़बड़ी पर वैज्ञानिकों ने खोल दिए हैं कई बड़े राज, भांडा फूट चुका है, किस हद तक यहां पर की जाती है गड़बड़ी यह भी बता दिया है वैज्ञानिकों ने। इसके साथ ही पूरी खबर जानेंगे दोस्तों, विस्तार से एक एक करके आंकड़े बताएंगे। तो वहीं दोस्तों अगली अपडेट जो कि काफी चौंकाने वाली है, congress के नेता दिग्विजय सिंह ने cjidychandrachud से कर दी है लोकतंत्र बचाने की मांग। और वहीं उद्धव ठाकरे बोले, बीजेपी बस एक बार बैलेट पेपर के जरिए लोकसभा चुनाव करवा करके देख ले, सब कुछ यहां पर सच्चाई सामने निकल के आ जाएगी। अगर बीजेपी बैलेट से चुनाव जीत गई तो मैं राजनीति से संन्यास तक लेने को तैयार हो जाऊंगा। ये यहां पर उद्धव ठाकरे जो कि बीजेपी के पूर्व सहयोगी हैं, उन्होंने बड़ा दावा किया है। उद्धव ठाकरे ने कई बड़े राज खोले हैं। दोस्तों बताते चले, उद्धव ठाकरे बीजेपी के सहयोगी रह चुके हैं, इसलिए उनको सब कुछ पता है कि बीजेपी चुनाव जीतने के लिए क्या-क्या करती है। आप लोगों के लिए ये सभी बड़ी खबरें जानना जरूरी है, लगातार वीडियो में बने रहिएगा। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर दोस्तों आप लोग भी यही मानते हैं कि चुनाव कोई भी पार्टी जीते लोकतंत्र बचा रहना चाहिए, इसलिए ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर के जरिए चुनाव होना चाहिए, तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर कीजिएगा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। पहली बड़ी खबर जो आ रही है बताते चलें, बीजेपी के नेताओं ने यहां पर चुनावी नतीजे मतगणना से पहले ही जारी कर दिए थे। सोशल मीडिया पर बीजेपी का भांडा फूट चुका है। जी हां दोस्तों, सबूतों के साथ में congress के नेता दिग्विजय सिंह ने यह बड़ा खुलासा किया है। दिग्विजय सिंह ने ट्वीट किया और लिखा कि इन दो तस्वीरों पर गौर करें, लाल बैकग्राउंड में बीजेपी कार्यकर्ता लिख रहे हैं कि खाचरौद विधानसभा चुनाव में किसे कितने वोट गिरे और कौन कितने वोट से जीत रहा है। महत्वपूर्ण यह है कि यह पोस्ट मतगणना से दो दिन पहले यानी कि 1 दिसंबर को ही लिख दी गई थी। अब नतीजे के बाद की तस्वीर से मिलान कर लीजिए। जी हां दोस्तों, यहां पर काफी चौंकाने वाली बात यह सामने निकल के आई है कि बीजेपी कार्यकर्ता ने यहां पर पोस्ट में अपने लिखा कि भाजपा प्रत्याशी को तिरानवे हजार वोट मिलेंगे, congress प्रत्याशी को सतहत्तर हजार, जिसमें बीजेपी जीत जाएगी। और आंकड़े भी देखिए, बीजेपी प्रत्याशी को तिरानवे हजार पांच सौ बावन वोट मिले, जबकि congress प्रत्याशी को सतहत्तर हजार छह सौ पच्चीस, यानी कि आंकड़े वही जो बीजेपी ने बताए और यहां पर बीजेपी का प्रत्याशी जीत भी गया चुनाव। तो यहां पर सबसे बड़ा सवाल दोस्तों यही उठता है कि बीजेपी को चुनावी नतीजे मतगणना से पहले कैसे पता है। यहां पर बीजेपी ये नहीं बता रही है कि उनका प्रत्याशी चुनाव जीत रहा है, ये बता रही है कि कितने वोट किसको पड़ रहे हैं और नतीजे भी वैसे ही आ रहे हैं। दूसरी तरफ आप लोगों को बताते चलें, चौंकाने वाला मामला छत्तीसगढ़ से भी सामने निकल के आया है, जहां पर बीएसपी प्रत्याशी लालचंद पटेल को खुद का ही वोट नहीं मिला है, बोले ईवीएम में सेटिंग हुई है। जी हां दोस्तों, सोच सकते हैं कि किस हद तक यहां पर चुनाव में खेल किया गया है कि कोई प्रत्याशी चुनाव लड़ रहा है और उसको खुद का ही वोट नहीं गया। उनका कहना है कि बीजेपी यहां पर जानती है कि बेईमानी कहां पे करनी है, इसलिए यहां पर यह खेल किया गया। तो वहीं दोस्तों आप लोगों को जो अगली जानकारी आ रही है वो बताते चलें, उद्धव ठाकरे बोले अगर देश में मोदी लहर है तो बैलेट पेपर से सिर्फ एक बार चुनाव करके दिखाए बीजेपी, सारी सच्चाई इसकी सामने आ जाएगी। उद्धव ठाकरे जो कि बीजेपी के साथ यहां पर कई सालों तक साथ में रहे हैं, गठबंधन रहा है, सत्ता में भी रहे हैं। बताते चले उद्धव ठाकरे ने खुलासा किया है कि बीजेपी चुनाव जीतने के लिए गड़बड़ी करती है। ये खुलासा ऐसे नेता ने किया है जो बीजेपी का ही सहयोगी रह चुका है और उनका तो यहां तक कहना है कि बीजेपी 2024 का लोकसभा चुनाव बैलेट पेपर से करवा ले, पता चल जाएगा कि मोदी लहर है कि ईवीएम की कृपा है बीजेपी पर। और उनका यहां तक भी यह भी कहना है कि अगर बीजेपी चुनाव जीत गई तो वे राजनीति भी छोड़ने को तैयार हो जाएंगे अगर बीजेपी चुनाव बैलेट पेपर से जीत गई। ये यहां पर उद्धव ठाकरे का कहना है। दोस्तों अगर आप लोग भी उद्धव ठाकरे की मांग से सहमत है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगली खबर जो आ रही है वो बेहद ही चौंकाने वाली है दोस्तों। वसुंधरा राजे यहां पर दबाव पूरी तरीके से बना चुकी है बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व पर। जी हां दोस्तों, वसुंधरा राजे के सूत्र जो बता रहे हैं, उनके समर्थक जो दावा कर रहे हैं उसके अनुसार बताते चलें, वसुंधरा राजे ही होंगी राजस्थान की अगली मुख्यमंत्री, बाबा बालकनाथ होंगे उप मुख्यमंत्री और वहीं किरोड़ी लाल मीणा होंगे उप मुख्यमंत्री, यानी कि दो उप मुख्यमंत्री बनाने पर विचार किया जा रहा है। आप लोगों को बताते चलें, बाबा बालकनाथ मुख्यमंत्री के रेस में बताए जा रहे थे, लेकिन अब जब यहां पर वसुंधरा राजे पीछे हटने को तैयार नहीं है, पहले उनके समर्थक विधायकों की संख्या जो कि 25 थी, बाद में यहां पर 37 पहुंची, उसके बाद में अब 47 हो गई है, जिसके बाद में देख सकते हैं कि बीजेपी बहुमत पा चुकी है भले ही, लेकिन आधे विधायक तो वसुंधरा राजे के समर्थन में ही खड़े नजर आ रहे हैं, जिनका कहना है कि अगर वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री नहीं तो बीजेपी से कोई और भी मुख्यमंत्री नहीं बनेगा, वसुंधरा राजे ही मुख्यमंत्री बनेंगी।
इसके साथ ही दोस्तों, अगली अपडेट बेहद ही चौंकाने वाली सामने निकल के आ रही है। congress के नेता दिग्विजय सिंह ने यहां पर CJI डीवाई चंद्रचूड़ से बड़ी अपील कर दी है लोकतंत्र बचाने की। दिग्विजय सिंह ने कहा कि चिप बनाने वाली कोई भी मशीन हो सकती है हैक। मैंने 2003 से ही ईवीएम से वोटिंग का विरोध किया है। चुनाव चाहे congress जीते या बीजेपी जीते, लेकिन ईवीएम का सपोर्ट कभी भी नहीं किया। congress के नेता दिग्विजय सिंह ने यह बात कही है। उन्होंने चुनाव आयोग और सुप्रीम कोर्ट से की है लोकतंत्र की रक्षा की मांग, क्योंकि चुनाव आयोग से तो कोई उम्मीद ही नहीं की जा सकती है। इसलिए यहां पर उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट को ही आगे आकर के लोकतंत्र की रक्षा अब करनी चाहिए, क्योंकि देश में बीजेपी अब बेकाबू होती हुई जा रही है। लोकतंत्र को कुचल के सत्ता किसी भी कीमत पर हासिल की जा रही है। आप लोगों को दोस्तों यहां पर बताते चलें, एक यूजर ने कहा है कि 2024 के लिए congress की कमर तोड़ना जरूरी था, इसलिए छत्तीसगढ़ भी छीन लिया बीजेपी ने। बगैर गड़बड़ी के इतना बड़ा उलटफेर असंभव है। congress को पहले पार्टी स्तर पर ही ईवीएम और डाक मतपत्र के संबंध में जांच समिति गठित कर जल्द यहां पर रिपोर्ट लेनी चाहिए पूरे मामले पर। यह यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचता हुआ नजर आ रहा है और सुप्रीम कोर्ट से पूरे मामले में हस्तक्षेप की मांग भी की जा रही है। इसके साथ ही दोस्तों राजस्थान में बीजेपी को बहुमत मिला, लेकिन वहां से बेहद ही चौंकाने वाली खबर आज सामने निकल के आ रही है कि करणी सेना के अध्यक्ष सुखदेव गोगामेड़ी को दिन दहाड़े यहां पर गोली मारी गई है, जिसके बाद हड़कंप मचा है। राजस्थान बंद का आह्वान भी किया जा चुका है। बीजेपी राज की शुरुआत हो चुकी है। राजस्थान में आपका स्वागत है। बताते चलें कि गोदी मीडिया के मुंह पर अब जंगल राज का शब्द आपको सुनाई ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि राजस्थान के अंदर बीजेपी की सरकार जो बनने जा रही है उसको बहुमत जो मिल चुका है। ये यहां पर देख सकते हैं कि किस तरीके से बीजेपी राज की शुरुआत राजस्थान के अंदर हो रही है दोस्तों। तो वहीं अगली खबर जो आ रही है यहां पर लेटेस्ट अपडेट है। जी हां दोस्तों, बताते चलें कि ईवीएम पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। इस बीच वैज्ञानिक की तरफ से बड़ा दावा किया गया है कि बीजेपी खेल कैसे करती है, इसको समझाया गया है। ईवीएम गड़बड़ी में वैज्ञानिक गौहर रजा का बड़ा दावा, बोले सिर्फ 5% वोट के हेरफेर से ही पलट जाएगी बाजी। उनका मानना है कि ऐसा नहीं है कि बीजेपी को वोट नहीं मिलता है, बीजेपी को भरपूर वोट मिलता है, लेकिन उसको अच्छे से पता है कि बेईमानी कहां पर करनी है, किस हद तक करनी है। बीजेपी ज्यादा वोटों की हेरफेर नहीं करती है। बीजेपी मात्र 5 से 10% वोटों की ही हेरफेर करती है ताकि किसी को कोई शक भी ना हो और यहां पर कुछ अंतर से चुनाव भी जीत लिया जाए। बताते चले दोस्तों, तीनों ही राज्यों के अंदर देखने को मिला है कि कई सीटों पर जीत हार का अंतर यहां पर 500 वोटों से 1000 का है, यानी कि कुल मिलाकर के देखा जाए तो बीजेपी पूरी तरह से प्लानिंग के साथ में यह खेल कर रही है। यह यहां पर वैज्ञानिकों की तरफ से बड़ा दावा किया गया है।
ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार दोस्तों सामने निकल के आए जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में दोस्तों जरूर बता सकते हैं कमेंट करके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।